नमस्कार and I welcome you all to Drx-Mentor। मैं हूं डॉक्टर जयंत और आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं SSC Pharmacist के बारे में कि टोटल कितनी पोस्ट आई हुई है, क्योंकि अभी तक डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ है तो ये बहुत कंफ्यूजन बना हुआ है कि टोटल कितनी पोस्ट है, एलिजिबिलिटी क्या है, क्योंकि ये अलग अलग डिपार्टमेंट में वैकेंसी आई हुई है, जैसे सीजीएचएस में है, लेबर डिपार्टमेंट में है, तो इसकी अलग अलग essential Qualification मांगी गई है। Age की बात करेंगे, कितने एज ग्रुप के स्टूडेंट है वो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और क्या मल्टीपल रीजन से फॉर्म फिलअप किया जा सकता है, तो सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले यदि अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that आपको जो भी फार्मा रिलेटेड वैकेंसी अपडेट वगैरह है वो सब आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, अभी तक नोटिफिकेशन तो नहीं आया डिटेल, बट जो ऑलरेडी पोस्ट आई हुई है रीजन वाइज उसके बेसिस पे मैंने यहाँ पे समराइज किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीरियल नंबर, रीजन और पोस्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपने भी देखा होगा कि डिफरेंट रीजन में डिफरेंट पोस्ट आई हुई है, ठीक है। तो बिहार में टोटल तीन पोस्ट आई हुई है, सीजीएचएस कानपुर ग्वालियर में पांच वैकेंसी है, सीजीएचएस प्रयागराज में सात वैकेंसी है, सीजीएचएस लखनऊ में दो वैकेंसी है, वेस्ट बंगाल में दो वैकेंसी है, सीजीएचएस जबलपुर एमपी मध्य प्रदेश में दो वैकेंसी है, देहरादून में एक वैकेंसी है, न्यू दिल्ली में एक वैकेंसी है, चंडीगढ़ में ग्यारह वैकेंसी है, नागपुर में एक वैकेंसी है, मुंबई में चार वैकेंसी है और अहमदाबाद में टोटल ग्यारह वैकेंसी है। तो यहाँ पर हम जब टोटल करते हैं तो ये टोटल फिफ्टी यहाँ पर वैकेंसी आई हुई है फार्मासिस्ट के पोस्ट पर। ये बहुत ही कम पोस्ट है। अर्लियर जो आई थी अराउंड सेवेंटी के पोस्ट आई हुई थी, वैकेंसी आई हुई थी, बट इस बार ओनली फिफ्टी पोस्ट आई हुई है। तो चलो पर्टिकुलरली देख लेते हैं किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसी है, जैसे सीजीएचएस में कितनी वैकेंसी है और लेबर डिपार्टमेंट में क्या कितनी वैकेंसी है और क्या उसका एलिजिबिलिटी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला जो सेंट्रल रीजन है वहां पर बिहार में ये वैकेंसी आई हुई है, labour welfare organisation under the ministry of labour and employment. यहाँ पर आप देख सकते हैं फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, टोटल uh, तीन वैकेंसी है, तीनों अनरिजर्व्ड की हैं। तो अनरिजर्व्ड की है तो यहाँ पर सभी अप्लाई कर सकते हैं, S C S T O B C E W S सभी अप्लाई कर सकते हैं। essential Qualification यहाँ पर आप देख सकते हैं ten plus two year diploma in pharmacy and registration with state pharmacy council under the pharmacy act nineteen forty eight। तो यहाँ पर देखिए टेन प्लस टू कर दिया है और डिप्लोमा इन फार्मेसी मांगा गया है। यहाँ पे पर्टिकुलरली मेंशन नहीं है कि आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में होना चाहिए या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में होना चाहिए। तो यहाँ पर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जो पीसीएम से हैं वो भी कर सकते हैं और पीसीबी से हैं वो भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। डिप्लोमा इन फार्मेसी आपके पास होना चाहिए और रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। यहाँ पे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। तो ये डिप्लोमा वाले पर्टिकुलरली इस वैकेंसी को फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सेकंड यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंट्रल रीजन में ही सीजीएचएस कानपुर और सीजीएचएस ग्वालियर में वैकेंसी है। टोटल पांच वैकेंसी है, दो अनरिजर्व की पोस्ट है, एक ओबीसी की है, एक एससी की है और एक ईडब्ल्यूएस की। अब ये ई डब्ल्यू सॉरी CGHS की वैकेंसी है, डिपार्टमेंट में है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी क्वालिफिकेशन डिफरेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पहले जो देखा था लेबर डिपार्टमेंट में, वहाँ पे सिर्फ डिप्लोमा इन फार्मेसी मांगा गया था, प्लस आपके पास रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं बी फॉर्म और डी फॉर्म दोनों ही एलिजिबल हैं। Twelfth pass with science subject, physics, chemistry and biology और इक्विवेलेंट करके लिखा है, तो शायद मैथ्स वालों को भी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। ये कंफर्म होगा जब फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो जाएंगे। प्लस आपके पास होना चाहिए डिप्लोमा इन फार्मेसी और रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए आप। थर्ड, आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए दो साल का, ठीक है। यदि आप बी फॉर्म डिग्री होल्डर हैं तो आपके लिए कोई भी एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप सिर्फ बी फॉर्म होना चाहिए और रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए, तो आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे CGHS प्रयागराज में वैकेंसी है, देख सकते हैं आप टोटल सात वैकेंसी है, दो अनरिजर्व की हैं, तीन ओबीसी की हैं और दो एससी की हैं। एसटी और ईडब्ल्यूएस की कोई वैकेंसी नहीं है। एज ग्रुप की बात करेंगे तो अठारह से पच्चीस है, मतलब अठारह आपकी मिनिमम होनी चाहिए और पच्चीस मैक्सिमम। तो ये है जनरल के लिए। अब एससी, एसटी, ओबीसी वालों के लिए अलग से एडिशनल एज रिलैक्सेशन मिलता है, जैसा कि आपको पता है ओबीसी वालों को मिलता है तीन साल का और एससी और एसटी के केस में ये पाँच साल का मिलता है। तो पच्चीस में पाँच और ऐड कर दीजिए तो तीस साल तक के जो एससी एसटी के कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और ओबीसी के अराउंड अट्ठाईस तक के जो कैंडिडेट हैं वो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। इसकी जो क्वालिफिकेशन है, क्योंकि ये CGHS में आई हुई है तो क्वालिफिकेशन सिमिलर है जो हमने अभी डिस्कस की हुई थी। जो डिप्लोमा होल्डर है उनके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और फार्मासिस्ट का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। लेकिन जो डिप्लोमा डिग्री होल्डर हैं उनको वो फ्रेशर ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, बट रजिस्ट्रेशन होना चाहिए फार्मेसी स्टेट फॉर पीसीआई में। थर्ड यहाँ पर आप देख सकते हैं CGHS लखनऊ में वैकेंसी है, दो वैकेंसी है टोटल और दोनों ही एससी के लिए रिजर्व है। एज ग्रुप की बात करेंगे तो अठारह से पच्चीस है, एससी की बात है तो यहाँ पर पाँच साल का एडिशनल एज रिलैक्सेशन मिलेगा, तो तीस साल तक के कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम है। फिर है यहाँ पर आप देख सकते हैं ईस्टर्न रीजन में, ईस्टर्न रीजन में भी वेस्ट बंगाल में ये वैकेंसी है। वेस्ट बंगाल में All India Institute of Hygiene and Public Health, Ministry of Health and Family Welfare के अंडर ये वैकेंसी है। टोटल तीन पोस्ट है, तीन वैकेंसी है, दो अनरिजर्व की हैं, एक ईडब्ल्यूएस की। अब यहाँ पर देखिए एज रिलैक्सेशन, एज इंक्रीज कर दिया, अठारह से सत्ताईस है सिर्फ ये, क्योंकि ये अलग डिपार्टमेंट में है तो इसलिए इसमें अठारह से सत्ताईस है। तो अनरिजर्व के कैंडिडेट यहाँ पर सत्ताईस साल तक के फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और ईडब्ल्यूएस के भी सत्ताईस साल तक यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसकी क्वालिफिकेशन भी डिफरेंट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो twelfth standard pass from a recognised board, diploma in pharmacy, registered pharmacy, आपका रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर आ, डिप्लोमा वाले फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, बी फॉर्म वाले फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं और कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा गया है। फिर एमपी रीजन में है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सीजीएचएस जबलपुर के अंडर ये वैकेंसी आई हुई है, जबलपुर एमपी। तो टोटल दो वैकेंसी है, एक अनरिजर्व की है और एक एससी की पोस्ट है। क्वालिफिकेशन सेम है जो कि सीजीएचएस में मांगी जाती हैं। डिप्लोमा होल्डर के पास दो साल का एक्सपीरियंस प्लस रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए। डिग्री वाले फ्रेशर्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए आपके पीसीआई में, ठीक है। 18 टू 25 इसकी एज लिमिट है। नेक्स्ट है नॉर्थ रीजन में, यहाँ पे देख सकते हैं आप देहरादून, देहरादून में ये वैकेंसी है ministry of health and family welfare के अंडर एक ही पोस्ट है एससी की। क्वालिफिकेशन सेम है एस सी जी एच एस, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो डिप्लोमा वाले हैं और डिग्री वाले हैं उनके लिए, डिप्लोमा वाले हैं उनके लिए दो साल का, डिग्री वाले फ्रेशर्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो एटीन टू ट्वेंटी फाइव ही है। नॉर्थ रीजन में दिल्ली में भी एक वैकेंसी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक एससी की पोस्ट रिजर्व्ड है। कलावती सरन चिल्ड्रन हॉस्पिटल में है, डीजीएचएस, एज अठारह से पच्चीस है और essential qualification ten plus two science और two year diploma in pharmacy registration होना चाहिए आपके पास। यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं सीजीएचएस चंडीगढ़, सीजीएचएस चंडीगढ़ में लगभग ग्यारह पोस्ट हैं, पांच अनरिजर्व की हैं, तीन ओबीसी की हैं, एक एससी की है, एक एसटी की है, एक ईडब्ल्यूएस की है। और इसकी जो क्वालिफिकेशन, essential Qualification है वो सीजीएचएस के सिमिलर है। जो डिप्लोमा वाले हैं उनके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और बी फॉर्म वाले फ्रेशर्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो अठारह से पच्चीस एज ग्रुप के स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सीजीएचएस नागपुर में ये वैकेंसी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सीजीएचएस नागपुर एक पोस्ट है ओबीसी के लिए, अठारह से पच्चीस एज ग्रुप के स्टूडेंट के लिए है और यहाँ पर सिमिलर है जो सीजीएचएस में मांगी जाती है वो सिमिलर क्वालिफिकेशन है। फिर सीजीएचएस यहाँ पर आप देख सकते हैं मुंबई में वैकेंसी है, टोटल चार वैकेंसी है, एक अनरिजर्व की है, एक ओबीसी की है, एक एससी की है और एक ईडब्ल्यूएस की है। Essential Qualification सिमिलर है टू सीजीएचएस और 18 टू 25 के स्टूडेंट यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लास्ट है सीजीएचएस अहमदाबाद में, यहाँ पर आप देख सकते हैं central government health scheme ministry of health and family welfare Ahmedabad, total seven vacancy है, दो अनरिजर्व की है, एक ओबीसी की है, एक दो एसटी की है, दो ईडब्ल्यूएस की है। 18 टू 25 के स्टूडेंट यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन सिमिलर है, जो डिप्लोमा वाले हैं उनके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और जो बी फॉर्म वाले हैं वो यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन दोनों में ही मैंडेटरी है। अब नेक्स्ट जो डाउट आता है कि यहाँ पर मल्टीपल रीजन्स में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं क्या? देखिए तो मल्टीपल रीजन में फॉर्म फिलअप करने का ऑप्शन तभी पता लगेगा जब इसके फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि उसी टाइम पे पता लगेगा। बट मुझे ऐसा लगता है कि मल्टीपल रीजन में शायद फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि शायद एक ही दिन इसका एग्जाम होना है, अलग अलग पोस्ट पे तो होगा नहीं, क्योंकि इसका जो सिलेबस रहता है वो नॉन टेक ही इसमें आता है, तो सिलेबस इसका सेम रहने वाला है।
तो आई थिंक इसकी मल्टीपल रीजंस में हम फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे और इसके जब फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो जाएंगे तब मैं एक अपडेटेड वीडियो बना दूंगा कि मल्टीपल रीजन से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करिए। Thank you.